Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग UP PCS 2021 की टेस्ट सीरीज़ का Test-30 सॉल्व करेंगे। इसमें हम साइंस के कुछ अच्छे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है या है। दो स्टेटमेंट हैं, दोनों में से कोई एक सही है या फिर दोनों ही सही हैं, तो ये हमें बताना है। पहला दिया गया है कि निष्क्रिय गैसें, नोबल गैसेस, उनका जो गलनांक मेल्टिंग पॉइंट निम्न होता है, वही वर्ग फोर्थ ए के तत्वों का गलनांक उच्चतम होता है। सेकंड में है किसी रवे यानी क्रिस्टल के आयनों के एक दूसरे से अनंत दूरी तक अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा को जालक ऊर्जा, मतलब अनंत दूरी तक अलग करने के लिए जिस ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम जालक ऊर्जा कहते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, तो इसमें केवल एक सही है, केवल दो सही है, या एक व दो दोनों सही है, या इनमें से कोई नहीं सही है। तो क्वेश्चन वन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, एक व दो दोनों सही हैं। देखिए, फर्स्ट वाले में कहा गया है कि जो निष्क्रिय गैसें नोबल गैसेस, नोबल गैसेस में कौन सी आएंगी? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब आएंगी नोबल गैसेस में, ठीक है। ये क्या होती हैं? इनको एट्थ ए ग्रुप कहते हैं। नोबल गैसेस जो होती हैं वो एट्थ ए ग्रुप में आती हैं, ठीक है, पी ब्लॉक एलिमेंट में आते हैं, तो ये एट्थ ए ग्रुप की है, ठीक है। और इनका जो मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो निम्न इस वजह से होता है क्योंकि इनके मॉलिक्यूल जो बंधे रहते हैं आपस में वो वंडरवॉल फोर्स के द्वारा बंधे रहते हैं और ये सबसे वीकेस्ट होता है, तो ईजिली ये जो है मेल्ट कर जाएगा, ब्रेक हो जाएगा तो ईजिली मेल्ट कर जाएगा, ठीक है। तो गलनांक इनका निम्न होगा। वही फोर्थ ए ग्रुप के जो एलिमेंट होते हैं इनमें कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम आते हैं, ये जो होते हैं इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, ठीक है। सेकंड में है कि किसी रवे यानी क्रिस्टल के जो आयन होते हैं उनको एक दूसरे से अनंत दूरी तक अगर ले जाना है तो इसके लिए जो ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम जालक ऊर्जा कहते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू, इसमें है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो यहाँ पे चार कथन, वो भी सहसंयोजी जो बंध है कोवेलेंट बॉन्ड उसके से रिलेटेड दिया गया है, तो इसमें हमें ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट उससे संबंधित नहीं है। देखिए, फर्स्ट में है सहसंयोजी बंध कोवेलेंट बॉन्ड दृढ़ और दिशात्मक होता है, डायरेक्शनल होता है, ये रिजिड और डायरेक्शनल होता है। सेकंड में है ये विद्युत का कुचालक होता है, इनका गलनांक अधिक और क्वथनांक निम्न होता है। जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो हाई और जो आ, मतलब मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो हाई होता है और बॉइलिंग पॉइंट क्वथनांक जो होता है वो लो होता है। नेक्स्ट दिया गया है सहसंयोजी बंध यानी कोवेलेंट बॉन्ड ताप दाब की जब सामान्य अवस्था होती है तो उसमें प्रायः ये गैस, वाष्पशील द्रव और मुलायम ठोस, सॉफ्ट जो ठोस होते हैं सॉलिड, उन वो उसके मतलब फॉर्म में होते हैं। तो इसमें कौन सा कथन जो है वो कोवेलेंट बॉन्ड से संबंधित नहीं है या सही नहीं है।
तो क्वेश्चन टू का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, इनका गलनांक अधिक एवं क्वथनांक निम्न होता है। यही यहाँ पे सही नहीं है, क्योंकि जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही इनका जो है निम्न होता है, क्योंकि इन अणुओं के मध्य दुर्बल आकर्षण बल होता है जिसको तोड़ने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो इसी वजह से ये जो है ईजिली इनका मतलब कि इसी वजह से इनका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो कम होता है, ठीक है। और बाकी के यहाँ पे जितने भी दिए गए हैं कि जो कोवेलेंट बॉन्ड दृढ़ और दिशात्मक होता है ये भी करेक्ट है। विद्युत के कुचालक होते हैं ये भी करेक्ट है, क्योंकि कोवेलेंट बॉन्ड जो होते हैं ये मतलब कि आयंस में नहीं ब्रेक होते हैं। तो जब आयंस में ब्रेक नहीं है, ब्रेक नहीं हो रहे हैं, फ्री आयंस नहीं पाए जा रहे, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जा रहे हैं, तो ये जाहिर सी बात है जो इलेक्ट्रिसिटी है उसके जो है कुचालक ही कहलाएंगे, ठीक है। और सहसंयोजी जो जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं ये ताप दाब की जब नॉर्मल कंडीशन होती है सामान्य अवस्था में, तो ये प्रायः गैस और वाष्पशील द्रव और मुलायम ठोस के फॉर्म में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number three. Question three में है निम्नलिखित में से कौन सा क्षार यानी बेस जल में विलेय नहीं है। तो देखिए इसमें K O H, C U O H का whole twice, N A O H और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो है option B, C U O H का होल ट्वाइस। तो पहले हम ये देख लें कि जो क्षार हैं उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। क्षार जो होते हैं, जो बेस होते हैं, जिनके पास ओ एच माइनस आयन होता है, तो वही क्या कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं, ठीक है। तो ये जो क्षार होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक जल में विलेय होते हैं और एक जल में अविलेय होते हैं। जल में विलेय जो होते हैं ये जल में घुल जाते हैं और ये स्वाद में कड़वे होते हैं। लाल लिटमस को नीला, अब जाहिर सी बात है जल में अगर घुल जा रहे हैं तो जो भी सोल्यूशन होगा वो बेसिक हो जाएगा, तो वो जो सोल्यूशन होगा वो लाल लिटमस को नीला कर देता है, ठीक है। ये जल में घुलनशील जो वो होते हैं, क्षार होते हैं, उनके लिए है। वही जो जल में अविलेय होते हैं, ये जो क्षार होते हैं ये अम्ल के साथ क्रिया करते हैं, अम्ल के साथ क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। लेकिन क्षार के जो अन्य गुण जो हो, जैसे कि वो कड़वा होगा या लाल लिटमस को नीला कर देगा, ये सब प्रदर्शित नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसमें जो के ओ एच है ये जो है जल में घुलनशील है, एन ओ एच भी, ये तो हम लोग जानते हैं, ये दोनों ही स्ट्रॉन्ग बेस में आते हैं, ठीक है, और लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। वहीं यहाँ पे सी ओ एच का होल ट्वाइस जो है ये जल में अविलेय है, ये डायरेक्टली जो है ये अम्ल के साथ क्रिया करके लवण बनाते हैं, ठीक है। और बाकी की जो अभी हम लोग ने डिस्कस किया वो था। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन थ्री का वो है सी ओ एच का होल ट्वाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में कथन और कारण दिया गया है। कथन में है जिन कार्बनिक यौगिकों के अंत में एक द्विबंध रहता है, डबल बॉन्ड, उनके योग बहुलीकरण थर्मोप्लास्टिक बनते हैं। मतलब उनके योग बहुलीकरण जब उनका होता है तो उससे थर्मोप्लास्टिक बनते हैं। कारण है थर्मोप्लास्टिक पदार्थ गर्म करने पर मुलायम तथा ठंडा करने पर कठोर हो जाता है और इसमें यह गुण सदैव मौजूद रहता है, चाहे इसे कितनी बार भी गर्म किया जाए या कितनी बार भी इसे ठंडा, मतलब ठंडा गर्म चाहे जितनी बार भी किया जाए। जैसे कुछ पदार्थ होते हैं कि जिनको अगर कई बार वही प्रोसेस कर दी जाए तो उनकी जो उनकी जो पावर होती है मतलब कठोर होने की या सॉफ्ट होने की, वो ख़त्म हो जाती है एक जो है समय के बाद। लेकिन थर्मोप्लास्टिक पदार्थ ऐसे होते हैं जो जो है इन, इनकी जो ये प्रॉपर्टी है कि ठंडे होने पर एकदम कड़े हो जाएंगे, फिर उसके बाद गर्म करने पर एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे, ये हमेशा बनी रहती है। ठीक है, तो यही यहाँ पे कथन और कारण दिया गया है। तो इसमें हमें ये बताना है कि ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए का सही कारण है। ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए का सही कारण नहीं है। ए सही है किंतु आर गलत है, ए गलत है किंतु आर सही है। क्वेश्चन फोर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए का सही कारण है, क्योंकि जो कथन में कहा गया है कि जिन कार्बनिक यौगिक जो होते हैं उनके अंत में डबल बॉन्ड पाया जाता है, ठीक है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड रहता है, उनका जो बहुलीकरण होता है, ठीक है, क्योंकि ये जो थर्मोप्लास्टिक जो पदार्थ होते हैं ये एक बहुलक होते हैं, तो इनका जब बहुलीकरण होता है तो उसी से ही थर्मोप्लास्टिक बनते हैं। थर्मोप्लास्टिक पदार्थ को गर्म करने पर ये मुलायम और ठंडा करने पर कड़े हो जाते हैं, कठोर हो जाते हैं, और ये इनका जो गुण है ये हमेशा इनमें विद्यमान रहता है। ठीक है, और एक थर्मोप्लास्टिक का सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है वो है नायलॉन, ये एक थर्मोप्लास्टिक है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की खोज किसने की? तो देखिए ऑप्शन इसमें देखिए डब्ल्यू वोल्टेयर, थियोफ्रेस्टस, एहरेनबर्ग और आर्थर कॉर्नबर्ग। तो क्वेश्चन फाइव का करेक्ट आंसर है option D Arthur Kornberg. DNA polymerase enzyme जो होता है ये डीएनए के संश्लेषण में मदद करता है। ठीक है, डीएनए का जो पूरा एक मतलब उसकी जो सीरीज बनती है, तैयार होती है, डीएनए का एक मॉडल जो तैयार होता है, तो उसमें नाइट्रोजनस बेस को या पूरे उसमें मतलब उनको जोड़ने का एक छोटे छोटे टुकड़े मिलकर के जुड़ते हैं ना, तो उसमें पॉलीमरेज एंजाइम जो होता है, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो ये उनके बनने में, डीएनए के संश्लेषण में ये जो है उपयोगी होता है, और इसकी जो खोज की थी वो आर्थर कॉर्नबर्ग ने की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु मिट्टी के कणों के बीच स्थित वायु की नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है कौन सा जीवाणु जो कि मिट्टी के बीच में जो वायु होती है मिट्टी के अंदर, उसमें उपस्थित जो नाइट्रोजन होती है उसका फिक्सेशन करता है। तो देखिए यहाँ पे एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं।
क्वेश्चन सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ये दोनों ही जो बैक्टीरिया हैं, जीवाणु की कुछ यहाँ पे जा, जातियां हैं जो स्वतंत्र रूप से मिट्टी में निवास करती हैं, ठीक है, और ये मिट्टी के कणों के बीच स्थित जो वायु है उसको न, उसकी उसमें उपस्थित जो नाइट्रोजन है उसका फिक्सेशन कर देती हैं, ठीक है, तो उसका स्थिरीकरण करती हैं। और इनमें ये दोनों ही इसके एग्जाम्पल में आ जाएंगे जो मिट्टी में उपस्थित जो नाइट्रोजन है उसका फिक्सेशन करने का काम करते हैं, एजोटोबैक्टर और एजोस्पाइरिलम। तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रायोफाइट प्लांट जिसका प्रयोग माली अन्य पौधों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते समय सूखने से बचाने के लिए करता है? ऑप्शंस हैं मेटासिकोया, स्फेग्नम, जैमिया पिग्मिया या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी स्फेग्नम। देखिए जो ब्रायोफाइट प्लांट होते हैं उनमें मेन जो मेनली हम लोग जो स्टडी करते हैं ब्रायोफाइट प्लांट में, उसमें मॉस की करते हैं, ठीक है, मॉस जो होते हैं। तो यहाँ पे स्फेग्नम एक मॉस है। स्फेग्नम नामक जो मॉस होता है वो अपने स्वयं का, उसका जो वेट होता है अपने स्वयं के भार से 18 गुना अधिक पानी सोखने की इसके अंदर क्षमता होती है। इसी वजह से जो माली होते हैं वो अन्य जो पौधे होते हैं वो सूख, उनको अगर कई दूरी तक के उनको लेकर के जाना है और उनको और पानी की कमी है, ठीक है, और उनको सूखने से बचाना है, तो इसी में ही करके स्फेग्नम जो मॉस होता है इसी में ही करके उनकी जो दूसरे पौधे होते हैं उनकी जड़ों को रख करके फिर ये माली इसका यूज़ करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाते हैं, ठीक है। तो ये अपने वेट से अट्ठारह गुना अधिक पानी सोखने की क्षमता रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? पहले में देखिए, प्रकाश रासायनिक क्रिया जो लाइट रिएक्शन होती है क्लोरोफिल के ग्रेना भाग में संपन्न होती है और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होकर शर्करा एवं स्टार्च बनता है। वही दूसरे में दिया गया है रासायनिक प्रकाशहीन क्रिया जो डार्क रिएक्शन होती है वो क्लोरोफिल के स्ट्रोमा में होती है और इस क्रिया में जल का अपघटन होकर हाइड्रोजन आयन तथा इलेक्ट्रॉन बनता है। कूट की सहायता से हमें इसका आंसर देना है कि केवल एक ही स्टेटमेंट सही है, केवल दो सही है, एक व दो दोनों सही, सॉरी यहाँ पे क्या पूछा गया, सही नहीं है, ठीक है, तो केवल एक सही नहीं है, दो सही नहीं है, या एक व दो दोनों सही नहीं है, या इनमें से जो है सभी सही है, ठीक है, सभी। तो क्वेश्चन एट का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, एक व दो दोनों ही सही नहीं है। देखिए पहले वाले में क्या कहा गया कि प्रकाश रासायनिक क्रिया यानी कि जो लाइट फोटोसिंथेसिस जो यहाँ पे होती है प्रकाश संश्लेषण क्रिया, उसमें जो लाइट रिएक्शन होती है वो क्लोरोफिल का जो ग्रेना वाला भाग होता है उसमें होती है, ये तो बात सही है, ठीक है। और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होकर शर्करा एवं स्टार्च बनता है, यानी एक जो फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ये दोनों रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं C six H twelve O six ठीक है? और ऑक्सीजन निकलती है और ऊर्जा निकलती है। तो ये इस, इसकी रिएक्शन होती है। अब इसमें पहले वाले में क्या कह रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होकर के शर्करा एवं स्टार्च बनता है। वही शर्करा यानी कि ग्लूकोज बने या इसके और कॉम्प्लेक्स जो इसका मतलब स्टार्च थोड़ा और हाई जो है कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल हो जाएगा, ठीक है, पॉलीमरेज में आ जाएगा। तो अब यहाँ पे ये है कि ये जो प्रोसेस है, जो ग्रेना होता है, ग्रेना वाला जो भाग होता है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन नहीं होता है, बल्कि जो हाइड्रोजन यहाँ पे दिया गया है, जल का अपघटन होता है। जल का अपघटन की जो प्रोसेस होती है वो कहाँ होती है? ग्रेना वाले भाग में होती है, ठीक है। वही दूसरा वाला जो स्टेटमेंट है कि रासायनिक जो प्रकाशहीन क्रिया है, इसमें ये प्रकाशहीन यानी डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में होती है और स्ट्रोमा में जो डार्क रिएक्शन होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होकर के शर्करा बनती है, ठीक है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत थे, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर है कि दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, वो एक व दो दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें है पादप हार्मोन जिब्रेलिन के खोजकर्ता निम्न में से कौन है? ऑप्शंस हैं डार्विन, कुरोसावा, टेंसले या जे बर्जीलियस। तो क्वेश्चन नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो है कुरोसावा, ये पादप हार्मोन जिब्रेलिन जो है उसकी खोज करता है। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है अनिषेक फलन पार्थिनोकार्पी द्वारा बने फल का उदाहरण इनमें से कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन में है केला, पपीता, अनानास और सेब। तो इसमें कौन सा है जो पार्थिनोकार्पी के द्वारा नहीं बना है? तो क्वेश्चन टेन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सेब। पहले तो हम ये जान लें कि पार्थिनोकार्पी क्या होता है। कुछ पौधे जो बिना निषेचन, बिना फर्टिलाइजेशन के ही अंडाशय में, मतलब कि कुछ पौधों में ऐसा होता है ना कि बिना फर्टिलाइजेशन के जो ओवरी होती है, अंडाशय जो होता है वो फल में जो है परिवर्तित हो जाता है। तो फल में जो उसका विकास हो जाता है वही क्या प्रोसेस कहलाती है, अनिषेक फलन कहलाता है। इस तरीके के जो फ्रूट होते हैं उनकी जो बीज होती है, मतलब इस तरीके के जो फ्रूट होते हैं वो बीज रहित हम मानेंगे, बीज रहित होते हैं। और इनके जो बीज होते हैं उनमें अगर मान लीजिए किसी में पाए भी जा रहे हैं तो उनमें इतनी पावर ही नहीं होती है कि ये अपने जो है एक नया पौधा उगा सकें, ठीक है। तो इनमें जो पार्थिनोकार्पी वाले जो फ्रूट हैं उनमें केला आ जाएगा। केले में तो आपने देखा होगा कि इसमें बीज नहीं होती है। पपीते में फॉल्स बीज होती है, मतलब बीज उसमें होती है लेकिन उस, उसका कोई वो नहीं है कि अगर वो सीड्स कहीं पे डाल दी जाए और नया पौधा निकला है तो इसमें इतनी पावर ही नहीं होती है, ठीक है। अनानास जो होता है इसमें भी सीड्स नहीं देखने को मिलती हैं। तो ये तीनों ही जो फ्रूट हैं वो पार्थिनोकार्पी के द्वारा जो है बनते हैं। वहीं यहाँ पे जो सेब है, सेब जो होता है ये फॉल्स फ्रूट में आता है, ठीक है, क्योंकि फॉल्स फ्रूट वही होते हैं जिनका निर्माण ओवरी से नहीं होता है और प्लांट के और जितने भी भाग होते हैं जो कैलेक्स करोला वगैरह जो होते हैं इन सबसे अगर होता है तो वो फॉल्स फ्रूट कहलाते हैं, थैलेमस से होता है। तो यहाँ पे जो सेब है वो फॉल्स फ्रूट है, ये पार्थिनोकार्पी के द्वारा नहीं बनता है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो हमारी यहीं पे ही एंड होती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.